नमस्कार दोस्तों, स्वागा तयाब सभी का अमारे चैनल भक्ती ज्यान में दोस्तों आज मैं आपको ब्रस्पती वार की ब्रत कता सुना रहा हूँ प्राचेन समय की वात हैं, भारत में एक राजा राजी करता था वै बड़ा प्रतापी ततादानी था, वै नित प्रती मंदर में भगवत दरसन करने जाता था वै ब्रामड और गुरु की सेवा किया करता था, उसके द्वार से कोई भी याचक निरास होकर नहीं लड़ता था वै प्रते गुरुबार को ब्रत रखता एवं पूजन करता था, हर दिन गरीवों की सायता करता था परन्तु यह सब बातें उसकी राणी को अच्छी नहीं लगती थी वै ना ब्रत करती और ना किशी को एक भी पैसा दान में देती थी वै राजा से भी ऐसा करने को मना किया करती थी एक समय की वात है कि राजा सिकार खिलने बन को चली गए धर पर रानी और दासी थी उस समय गुरु ब्रिस्पती सादू का रूप धारन कर राजा के दरबाजे पर विक्षा मांगने आई सादू ने रानी से विक्षा मांगी तो वे कहने लगी है सादू माराज मैं इस दान्त और पुनि से तंग आगई हूँ इस कार के लिए तो मेरे पत्देवी बहुत हैं अब आप ऐसी कृपा करने की सारा धन नष्ट हो जाए तदा मैं आराम से रह सकूँ सादू रूपी विरस्वत देव ने काई है देवी तुम बड़ी बिचित्र हो संतान और धन से कोई दुखी नहीं होता है इसको सभी चाते हैं पावी भी पत्र और धन की इच्छा करता है अगर तुमारे पाल धन अधिक है तो भूके मनिश्यों को भुजन कराओ प्याव लगवाओ, ब्रामनों को दांदो, धरम साला बनवाओ, कुवा तला, बावडी, भाग, बगीचे, आधी का निर्मान कराओ तथा निर्दनों की कुवारी कर्ण्याओं का विवा कराओ, साथ ही यग्यादी करो इस प्रकार के कर्मों से आपका कुल और आपका नाम परलोक में भी सार्थक होगा, एवं तुम्हें भी स्वर्ग की प्राप्ति होगी परंतु रानी साथू की इन बातों से खुश नहीं हुई, उसने कहा हे साथू माराज, मुझे ऐसे धन की आवश्यक्ता नहीं, जिसको मैं अन लोगों को दान देती फिरों, तदा जिसको रखने और समालने में ही मेरा सारा समय नेस्ट हो जाए साथू ने कहिए, हे देवी, यदि तुम्हारी ऐसी ही इच्छा है, तो जैसा मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम वैसा ही करना ब्रस्पतिवार के दिन घरांगन को गोवर से लिपना, अपने केसों को पिली मिट्टी से दोना, केसों को दोते समय श्नान करना, राजा से केना वह हजा मत करवाए, उजन में मास मदरा खाना, कपड़े धोवी के यह दुलने देना, इस प्रकार साथ ब्रस्पतिवार करने हुए, केवल तीन ब्रस्पतिवार ही भीते थी, कि उसकी समझत धन समपत्ति नश्ट हो गई, भोजन के लिए दोनों समय परवार तरसने लगा, तथा संसारिक भोगों से दुखी रहने लगा, तब राजा रानी से कहने लगा कि हे रानी, तुम यहाँ पर रहू, मैं दूस बेचता, इस तरह जीवन व्यतित करने लगा, इधर राजा के विना रानी और दासियां दुखी रहने लगी, किसे दिन भोजन मिलता और किसे दिन जल पीकर रह जाती, एक समय रानी और दासियों को साथ दिन बिना भोजन के व्यतित करने पड़े, तो रानी ने अपनी दा दासी से कहा हे दासी यहां पासी के नगर में मेरी बहish रती है वैवड़ी दनवान है तूसके पास जा और वहां से पांच से बेजर मांकर करके लिess यां जिससे कोई समय के लिए गुजर हो जाएगा दासी राणी की बहish इन उसमय में पूजा कर रहे थी ब्रस्पतिवार का दिन था दासी ने रानी की वेन से का है रानी मुझे आपकी वेन ने बेजा है मुझे पांस से बेजर दे दो दासी ने ये बात अनेक वार कही परंतू रानी की वेन ने कोई उत्तर नहीं दिया क्योंकि उस समय वै बिस्वतिवार की कथा सुन रही थी जब दासी को रानी की वेन से कोई उत्तर नहीं मिला तो वै बहुत दुखी हुई उसे क्रोध भी आया वह लोटका रानी से बोली है रानी आपकी वहन बहुती गबंडी है वह छोटी लोगों से बात भी नहीं करती मैंने उसे कहा तो उसने कोई उत्तर नहीं दिया मैं बापस चड़ी आई रानी बोली ही दासी इसमें उसका कोई दोस नहीं है जब बुरे दिना आते ही तब कोई सहारा नहीं देता अच्छे बुरे का पता बेपत्ती में ही लगता है जो इस्वर की इच्छा होगी वही होगा यह सब अमारे भागे का दोस है उदर रानी की वहन ने सोचा कि मेरी वहन की दासी आई थी परंतु मैं उससे नहीं बोली इससे वह बहुत दुखी हुई होगी अतय कता सुन और विश्नु भगवान का पूजन समापकर वह अपनी वेन के घर आई और कहने लगे है वेन मैं बिस्पती बार का बिरत कर रही थी तुमारी दासी हमारे घर गई थी तुमारे पास पास सेल बेजर लेने के लिए वेजा था रानी की बेहन बोली बेहन देखो ब्रस्पती वगवान सबकी मनोकामना पूर्ण करते ही देखो साइथ तुमारे घर में ही अनाज रखा हूँ यह सुनकर दासी घर की अंदर गई तो वहाँ उसे एक घड़ा बेजर का बड़ा मिल गया उसे बड़ी हरानी हुई क्योंकि उसने एक एक वर्तम देख लिया था उसने बार आकर रानी को बताया दासी अपनी रानी से कहने लगे है रानी देखो वैसे हमको जब अन्य नहीं मिलता तो हम रोज ही ब्रत करते ही अगर इन से ब्रत की बिदे और कथा पुछ ली जाए तो उसे हम भी कर लिया करेंगे दासी के कहने पर रानी ने अपनी बेहन से ब्रस्पती वार ब्रत के बारे में पूचा उसकी बेहन ने बताया है रानी ब्रस्पती वार को सुरुदे से पूर्व उठकर इश्णान करके ब्रस्पती वार का ब्रत करना चाहि ब्रस्वतिवार के बरत में चने की दाल और मुनक्कों से विश्णु भगवान का केले के ब्रक्ष्टी जडमें पूजन करें तथा दीपजलावें और इस दिन एक ही समय भोजन करें भोजन पीले खाद पदार्द का करें तथा कथा सुनें इस प्रकार करने से गुरु पूजन जरूर करेंगी साथ दिन बाद जब ब्रस्पत बार आया तो उन्होंने व्रत रखा गुड़ साल में जाकर चना और गुड़ बीन लाई तता उड़त की इदाले से केले की जड़ में विश्नु भगवान का पूजन किया अब भूजन कहां से आये दोनों बड़ी तुम दोनों करना दासी भूजन पाकर बड़ी प्रिसन होई और रानी से बोली रानी जी भूजन कर लो रानी को भूजन के आने के बारे में कुछ पता नहीं था इसलिए वह दासी से बोली जा तू ही भूजन कर क्योंकि तू हमारी विरत में हसी उलाती है दासी बोली एक व्यक्ती अब ही भोजन देगा है। रानी करने लगी, वै भोजन तेरे लिए ही दे गया है, तो ही भोजन करने। कार आलस करती थी तुम्हें धन के रखने में कश्ट होता था इस कारण सभी धन नश्ट हो गया अब गुरू भगवान की किरपा से धन मिला है तो फिर तुम्हें आलस होता है बड़ी मुसीवतों के बाद हमने ये धन पाया है इसलिए हमें धान कुन करना चाहिए तुम भूक प्राप्थ हो और पित्व पड़सन हो दाजे की बाट मांनकर राणी ने इसी प्रकार के कर्म करने प्राणम किए जिससे उनका काफी यस फ्यलने लगा एदर राणी और दाढसी आपस में विचार करने लगी कि न जाने राजा केस धसा में होँगी उनके कोई खोश खबन गुरु भगवान से उन्होंने प्रातना की और भगवान ने रात्री में राजा को सपन में कहा ए राजा ओठ तेरी रानी तुझको याद करती है अब अपने देश को लोग जा राजा प्राते काल उठकर जंगल से लकणिया काट कर लाने के लिए जंगल की ओचल पड़ा जं ब्रस्वत देव एक सादू का रूप धारन कराए और राजा के पास अगर बोले ही लकडा रही तुम इस सुनसान जंगल में किस चिंता में बैटे हूँ मुझे बतलाओ ये सुन राजा की नेत्रों में जलबर आया और सादू की बंदना कर बोला है फिर वो आप सब कुछ जाने वाले ही इतना कहकर राजा ने सादू को अपनी संपून कहानी सुना दी मात्मा तो सुवाब से ही द्यालोग होते ही वे राजा से बोले ही राजा तुमारी पत्नी ने ब्रस्वत देव के प्रती अपरात किया था जिसके कारण तुमारी ये दसा हुई आव तुम किसी कहूं या सुनू भगवान तुमारी सम्मनुकामना को पूर्ण करेंगी सादो को प्रिसंद देखकर राजा वुलही प्रवो मुझे लखड़ी बेचकर इतना पैसा भी नहीं भशता जिससे भुजन करनी के उपरांद कुछ पचा सकूं मैंने रात्री में अपनी रानी को ब्य सेकर सहर में जाओ तुम्हें रोज दोना धन प्रात होगा जैसे तुम भली वाती भुजन कर लोगे तता ब्रिस्वत देव की पूजा का सामान भी आ जाएगा साधू करने लगा कि ब्रिस्वत देव की कथा इस्परकार हैं प्राचेन काल में एक बहुत नर्दन ब्रामर था उसके कोई संता Не 2 वह नित्त पूजा पाट करता प्रंतु सकी इस्त्री बहुती मलिंता के साथ रहती थी। वह ना इस्नान करती और ना किसी देवता का पूजन करती। प्रात एकाल उटते ही सरप्रतम भूजन करती। बाद में कोई अन्यकार करती। ब्रामर देवता बहुत दुखी रहती थी। पत्नी को बहुत समझाते कि इन्तु उसका कोई पढ़नाम ना निकलता। भगवान के अनकमपा से एक समय उस ब्रामण की पतनी गर्व बती होई और उसने दसमे महीने एक सुंदर कन्या को जनम दिया, निर्दन ब्रामण कन्या की जनम से बहुत दुखी हुआ, धीरे धीरे ब्रामण की कन्या बड़ी होने लगी, बच्पन से ही उस कन्या की रूची भगवान विश्नु की पूजा में थी, वे प्राते उटते ही इस्नानादी करके भगवान विश्नु की पूजा करनी मंदर में जाती थी, ब्रस्वतिवार को ब्रत करके विदिवत पूजा पाठ करती थी, पूजा पाठ के बाद वे पढ़ने के लिए पाठ साला में जाती अगले दिन बिष्पत इबाड था उसने वगवान बिष्पत देब की पूजा करते हुए प्रातना की ही रगवान यदि मैंने आपका ब्रित विदिवत किया हो तो मुझे सोने का सूप दे दू भागवान बिजवत देव ने उसकी मनुकामना पूरी करने का वचन दिया पाट साला से लोटते समय उसे रास्ते में सोने का सूप पड़ा हुआ मिला घर लोटकर सोने का सूप अपनी मा को दिखा कर वह सोने के दाने साफ करने लगी उसी समय नगर का राजकुमार उसके घर के पास से घुजरा उस सुन्दर लड़की को सोने के सूप में जो साफ करते देख राजकुमार उस पर मुईत हो गया महल में लोटका राजकमार ने राजा से उस लड़की से विवा करने की चाप प्रकट की तो राजा ने ब्रामर को महल में बलाकर राजकमार से उसकी लड़की के विवा की बात कही ब्रामर त्यार हो गया दूंदाव से उस लड़की का विवा राजकमार से हो गया दोलैन बढ़कर ब्रामड की लड़की महल में चली गई लड़की के चली जाने से ब्रामड फिर नर्दन हो गया उसे कहे कहे दिन तक भोज़न नहीं मिलता था बहुत दुखी होकर ब्रामड एक दन अपनी लड़की के पास गया उसने अपने पिता से निर्दंदा का समचार सुनकर उसने बहुत सा धन देकर पिता को विदा किया उस धन्जे ब्रामर के कुछ दिन तो आराम से गुजर गए लेकिन जल्दे ही फिर भूपव मनने की हालत हो गई ब्रामर अपनी लड़की से धन लेने के लिए फिर मैल में पहुचा लड़की ने पिता की बुली हालत देकर कहा पिता जी आकिर आप कब तक मुझसे धन लेकर जीवन याफन करेंगी आपको यह ऐसा उपाई क्यों नहीं करते जिसे आपका घर भी धन समक्ति से बढ़ जाए ब्रामर ने कहा मैंने तेरी मा को बहुत समझा लिया पर उसकी समझ में कुछ नहीं आता उसका फोड़ पन नष्ट हो जाए तो घर की निर्दंता भी दूर हो जाए तब कुछ सोचकर लड़की ने पिता से कहा पिता जी आप कुछ दिनों के लिए मा को मेरे पास छोड़ जाओं ब्रामर अपनी पत्नी को लड़की के पास महल में छोड़ाया लड़की ने अपनी मा से कहा मा तुम कल प्राते उठकर इसना नादी करके भगवान बिश्वत देव इसनु जी की पूजा अवश्य करना पूजा करने से तुमारी निर्दंता अवश्य दूर हो जाएगी ले उस दिनों तक ऐसा करने से मा की बुद्धी में परवर्तन हुआ और वैस्वायम ब्रिश्वती वार का ब्रत रखने लगी उसके ब्रत रखने से ब्रामर के घर में बगवान बिश्वत देव की पूजा की उस दिन से उसके सभी कलेश दूर हो गई लेकिन अगले देव का ब्रत नहीं किया भैवान ब्रिश्वत देव लकडारे से कुर्यत हो गई और उसे भूल के सजा दी उस दिन नगर के राजा ने नगर में गोशना करके सब को सुचित किया प्रतिक नागरिक मेरे मेर में बुजन करने आई जो नहीं आएगा उसे अपरादी मान कर भ कर ले गई राजा ने उसे में ऐकुटि पर रानी का सोने का हा लड़ लटका हुआ था लकडारा अकिला उसे भूजन कर रहा था तभी उसने एक आश्या जनक गटना गती देखी देखते ही देखते हुए खूंटी हार को नेगल गई थोड़ देर के बाद राजा ने हार को गायद देखा तो लकडारे को कारावास में डलवा दिया लकडारा मनी मन अपने भागों को कोशनी लगा तब ही उसे जंगल में मिले सादू का इसमन वाया थोड़ देर में भगवान ब्रिश्वत देव सन्यासी की रोप में उसके सामने प्रिकट हुए और कहा है लकडारे तूने भगवान ब्रिश्वत देव की पूझा नहीं की थी इसे कारण तुम्हें यह कश्ट हुआ है लेकिन अब तुम चिंता मत करो ब्रिश्वत दिवार के दिन कारागर के दर्वाजे पर तुम्हें कुछ पैसे पड़े हुए मिलेंगी उन पैसों से भगवान ब्रिश्वत देव का ब्रित करके उनकी पूझा करोगे तो तुमारे सब दुख नइस्ट हो जाएंगी ब्रिश्वधिवार के दिन दर्वाजे पर पड़े मिले पैसों से चने और गुड मंगा कर लकडारे ने ब्रगवान ब्रिश्वध देव की कता कही तो बगवान ब्रस्वत देव ने परसन होकर उस नगर की राजा को सपने में लकडारे को कारार से मुक्त करने को कहा सुवे राजा ने अपने कर्ष में आकर देखा तो खूटी परानी का हाट टंगा हुआ था राजा ने लकडारे को मक्त कर दिया और उसे धन और आवुसन दे कर विदा किया लकडारा बना राजा उस नगर से चलकर अपने नगर में पहुँचा तो उस नगर में कुवे धरमसला बाव वगिशे देखकर बहुत प्रसन हुआ राजा ने किसी से पूचा ये कुवे धरमसला किसने बनवाई ही सब ने उसे बताया कि ये सब राणी और उसकी दासी ने बनवाई ही राजा मेर में पहुचा तो राणी ने उसका भव इस्वागत किया कुछ दिनों के बाद राजा को अपनी बहन की याद आई एदन गोड़े पर सवार होका राजा अपनी बहन से मिलने के लिए चल दिया अब ही राजा नगर के बार पहुंचाई था कि उसने कुछ लोगों को एक सब को लिजाते हुए देखा राजा को इसमन वाया कि आज उसने किशिवो बिर्श्वतिवार की बृत कता नहीं सुनाई है राजा ने उन लोगों को रोक करका भाईयों आप सब को ले जाने से पहले मुझे बिर्श्वतिवार की कता सुनने लोगों ने राजा पर कुरोदत होते हुए कहा तुम पागल तो नहीं हो गए हूँ लेकिन कोछ बड़े बूरे लोगों ने कहा अच्छा भाई साथ में चलते चलते तुम अपनी कता भी सुना लो राजा ने चलते हुए आदी कता ही सुनाई थी कि सब हिलने लगा राजा की पूरी कता सुनते ही सब उठकर बैट गया लोगों ने एहनानी से दांतों तले उंगली दवाई और अगले बिर्श्वत वार से भागवान बिर्श्वत देव का ब्रत करने वा कता सुनने का निश्या कर लिया अब गोड़े पर सवार राजा चलते हुए किसान के पास पहुंचा किसान अपने खेत में हल चला रहा था राजा ने का रहे भाई मुझे बिर्श्वत वार की कता सुन लो किसान जुनला कर बोला अरे भाई देख नहीं रही जितनी दिर में तुमारी कता सुनूंगा उतनी दिर में तो पूरे खेत में हल चला लोगा राजा निरास होकर चलने लगा तब ही किसान के बैल लड़ खड़ा कर जमीन पर जाकरे किसान के पेट में भी जोरों का दर्ध होने लगा उस किसान की पत्नी जब खाना लेकर आई तो उसने किसान के बारे में पूचा किसान ने गुर्सवार की पूरी कहनी सुनाई किसान के पत्नी दोड़ती हुई राजा के पास पहुंचकर हाथ जोड़कर बोली भईया मैं तुमारी कता सुनने को त्यार हूँ राजा ने उसके साथ खेत पर पहुंचकर बिर्सपतिवार की कता सुनाई तब ही बैल उठकर खड़े हो गई किसान के पेट का दर्द भी तुरंट ठीक हो गया राजा अपनी बैन के घर पहुंचा तो उसकी बहुत आगबगत हुई अगले दिन सुबह उठकर राजा ने देखा घर के सभी लोग भोजन कर रहे ही इसी भुके को बिष्वतिवार की कता सुनाई विना राजा भोजन नहीं करता था उसने बैन से का बैन क्या घर में कोई ऐसा वegtती है जिसने अबितक भोजन ना किया हूँ इसकी बैन बोली भगिया हमारे घर में तो क्या आपको पूरे नगर में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिलेगा जिसने अभी तक भोजन नहीं किया हूँ तब राजा ने बेहन के घर से निकल कर उस नगर में बिना भोजन किये व्यक्ति की तलास की एक गड़रिये के घर में उसका बेटा बीमार होने के कारण भूका रह गया था राजा ने उसको जाकर ब अपनी सास से पूचा तो सास ने ताने देते हुए का बहू माई के जाना तो अकेली जाना मेरे पोतों को नहीं ले जाना तुमारे भाई के कोई संतान नहीं है कहीं तुमारी भावी मेरे पोतों पर कोई जादू टोना ना कर दी दूसरे कष्मे बेहन के सास की बातें सुनक राजा दुखी मन से अकेला ही अपने नगर को लोट गया राणी ने राजा से कहा आप तो अपनी वेहन को साथ लाने की बात कहकर गए थी फिर वेहन को साथ क्यों नहीं लाई तब राजा ने दुखी होते हुए कहा राणी हमने संतान ही इसलिए कोई अमारे घर आना पसंद नहीं करता राणी ने राजा को समझाए है प्राणनात हमें ब्रश्वत देव ने सब कुछ दिया है अब भागवान ब्रश्वत देव हमें संतान भी अवश्य देंगे ब्रश्वत वार को विद्वत करते हुए राजा राणी ने बागवान ब्रश्वत देव से संतान के ल ब्रस्वतिवार का ब्रत करते रही उनके घर में धनकी वर्षा होती रही इस तरह आनंद कुर्वक जीवन यापन करते हुए राजा रानी ब्रस्वत देव की अंकमपा से मुक्ष को फ्राप्ट करके सीधे वैकुन धहम को चले गए ब्रस्वतिवार को विदिवत ब्रत करके जो इस तरह प्रोस भागवार विष्णू की पूजा करते हैं भागवार उनकी सभी मनोकमनाय पूर्ण करते हैं एते श्री ब्रस्वतिवार ब्रत कथा संपूर्ण बुलो ब्रस्वत देव भगवान की जये बुलो विष्णू भगवान की जये